नमस्कार दोस्तों, बोल्ट स्काई में आपका स्वागत है। बालों की खुबसूरती बढ़ाने के लिए अक्सर लड़कियां अंडे का इस्तमाल करती हैं। लड़कें अक्सर अंडे का इस्तिमाल बालों की कई समस्यां जैसे डेंडरफ, बालों का जढ़ना, रुखे होना, बालों में शाइन लाने के लिए अंडे का इस्तिमाल करती हैं आप में से कई लोगों के मन में अंडे का इस्तमाल करते समय यह सवाल जरूर उठता होगा कि बालों में अंडा लगाना सही है या नहीं वैसे तो अंडे में कई पोशक तत्व मजूद होते हैं जैसे प्रोटीन, मिनरल और बी, कॉम्पलेक्स यह सभी पोशक तत्व बालों के लिए बहुत लाबकारी होते हैं लेकिन यदि आपके बाल पहले से ही ओईली हैं तो इन बालों के लिए अंडे का ज्यादा इस्तमाल न लोक्टरों के मताबिक ड्राई बालों में अंडे की जर्दी नुकसान दे नहीं होती क्यूंकि ये बालों में ओईल जोडती हैं लेकिन अंडे की जर्दी या एग्योग में ज्यादा ओईल होता है इसलिए उन लोगों के बालों को नुकसान पहुचा सकता है जिनके बाल प स्किन को इरिटेट करता है जिससे कुछ लोगों का इम्यून सिस्टम सेल ग्रोथ को बहुत ज्यादा बढ़ा देता है और उनकी डेड़ सेल स्कैल्प पे जमा होकर डेंडरफ का निर्मान करते हैं इसलिए यदि आपके बाल ऑईली हैं तो आपको बालों में एग योग का ज् पैसे बालों में एक खराब स्फेल खारन बनता है दरअसल एग योग में मौझूत तत्व बालों के साथ मिक्स होकर स्मेल पैदा करते हैं और ये स्मेल कई बार इतनी तीकी हो जाती है कि इससे बरदाश करना भी मुश्किल हो जाता है जब ऑईली बालों में एग योग का इस्तमाल किया जाता है तब ये बालों की प्राकतिक तेल में मिक्स होकर और ज्यादा बद्भू का कारण बन जाती है कई बार ये स्म मंसून में और गर्मियों में बालों में अंडे का इस्तिमाल से बचे बन सकता है हेरफॉल का कारण अगर आप ओईली बालों में एग्यों की जरूरत से ज्यादा इस्तिमाल करते हैं तो हेरफॉल का कारण भी बन सकता है यह बालों के तले में मिक्स होकर डेंडरफ को जमा दे और डेंडरफ हेर फॉल के मुख्य कारणों में से एक है अगर आपके बालों में आच्छी मात्रा में प्राकतिक तेल मौजूद है तो अंडे का ज्यादा इस्तिमाल से बचे इस वीडियो में फिलाल इतना ही वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूल कर दियेगा